दोस्तों start करूँगे आज के Current Affair First article आता है हमारे बास में Golden Card के बारे मैं तो Golden Card एक तरीकए का Card मिलेगा जो कि आपको permanently Presidency का status देगा तो येए Scheme लॉंज की गई UAE के दौरा United Arab Emirat जो कि एक Middle-ist की कंटरी है उनके दौरा एक Scheme लॉंज की गई जिसका नाम है golden card permanent residency scheme अब इसको क्यों launch किया गए इनके दोरा ये permanent residency आपको provide करवाएंगे इनकी country के अंदर अगर यहाँ पे talent आएगा या कोई scientist आएगा या आप investment करोगे तो golden card आपको provide करवाए जाएगा जिससे आप permanently visa आपको मिलेगा कुछ years के लिए residency status मिलेगा वहाँ पे आप आजा सकते हो freely क्यों provide किया गया क्योंकि कुछ जो लोग थे उनको attract करने के लिए इनके दोरा किया जा रहा है ताकि इस initiative से attract कर पाएं foreign investment अपनी country के अंदर में और जो specialist होते हैं इनकी country में आ सके तो इसके अंदर में various category हैं जिनका नाम याद करने के आपको आवशक्ता नहीं आपको बस याद करना है golden card कौन सी country की scheme है और किस चीज से relate कर रही है तो इसमें जैसे journal जो investor होंगे उनको 10 साल तक का permanent residency visa provide करवा सकते हो real estate investor को 5 साल तक का दे सकते हो entrepreneur और talented professional जैसे doctor, researcher, innovator इनको 10 साल तक का दे सकते हो odd standing student अच्छा perform करने वाले उनको आप 5 year का status दे सकते हो तो इस तरीके से ये इन लोगों को attract करने की कोशिश की जा रही है next news आती है RBI के हवाले से regulatory cadre इनके द्वरा बनाया गया RBI के अंदर जैसा हमें पता है RBI पूरा regulator है हमारे financial system का जिसमें हमारे bank आएंगे, non-bank आएंगे तो RBI हमारा main regulator है तो RBI के उपर पूरी जिम्मेदारी होती है पूरे financial system को देखे उसमें कोई गड़बड़ी तो नहीं होरी कोई scam बगएरा या पूरे stability जो maintain करने होती है financial system की वो RBI की जिम्मेदारी है इसी को और अच्छे से निभाने के लिए इनके दौरा create किये गया specialized supervisory और regulatory cadre जो इनका अपना work है supervise करना और regulate करना उसके लिए एक special cadre इनके दौरा बनाये गया ताकि ये अपने supervision की power को और ज़दा strengthen कर सके किन के उपर commercial bank के उपर urban cooperative, cooperative, non-banking, financial companies इनके बारे में आपको पता होगा economic के हवाले से तो अगर हम बात करेंगे regulatory cadre क्यों बनाने की कोशिश की गई इनके दौरा क्योंकि recent के अंदर में हमने देखा इंडिया के अंदर में किस तरीके के financial scam या किस तरीके की यहां पे RBI का failure देखा गया जिसके अंदर RBI को बोला कि आपके दौरा जो supervision और regulatory करना था वो fail हुआ जैसे हमारे पास में ILNFS, Infrastructure Leasing and Financial Service Company यहां पे इनका जो था debt उसके अंदर में problem आई non-performing बना लगो 95,000 करोड के करीब में इनका debt pending है non-performing है तो वो issue आया अभी इसमें RBI को पूछा गया कि आपके दौरा क्यूं ऐसा किया गया क्यूं आपको पहले इन बातों के बारे में नहीं पता चला ICICI bank का loan issue का आया जिसके अंदर में चंदा कोचर के ऊपर conflict of interest का इलजाम लगा PNB के अंदर में fraud हुआ निरम मोधी and NBFC non-financial banking company sector में cash की कमी cash का crunch होना non-performing asset के कारण तो वो सब कारण देखेगे कि RBI पहले से इनके बारे में predict करने के बारे में और उनको regulate करने में असाफल हुई इसलिए ये नया regulatory cadre अब बनाया जा रहा है चक्यार में पुराने वाल structure के अंदर में बोला जा रहा है काफी complex भी है वो उसके अंदर में RBI के बास में काफी सारे काम है इतने सारे bankों को देखना है non-banking financial companies को देखना है कुछ gold में deal कर रही है कोई other work में deal कर रही है फिर हमारे पास में इसके अलावा mutual fund आगे हमारे पास में तो इस तरीके की चीजों के साफ में RBI deal कर रहा है काफी ज़दे multiple institutions हैं तो RBI ये अपना काम अच्छे से नहीं maintain कर पा रहा है इसलिए नया regulatory cadre बनेगा जो की specialized way के अंदर में ये सारे काम करेगा तो RBI के बारे में complaint आ रही थी कि RBI के दोरा मतलब अच्छे से perform नहीं किया जा रहा supervisory function इसलिए ये cadre का निर्मान किया गया next news की तरब पढ़ेंगे next आता है strong room के बारे में news है तो इसके बारे में news क्यों आई क्योंकि काफी सारी political parties के दोरा बोला गया था कि EVM के साथ में जब election वगेरा हुआ उसके बाद में इनके साथ में छेड़ चार्ट की गई एक बार जब इनको लेखे गए उसके बाद में छेड़ चार्ट की गई इनको बदला गया उसी के लिए election commission के दोरा बोला गया election commission के दोरा असार्ट किया गया उनके दोरा दावा किया गया कि entire process चो polling की थी और जब EVM को store किया गया वो strong room के अंदर में store किया गया और वहाँ पे किसी भी तरीके से आप manipulation नहीं कर सकते इन machine के अंदर तो strong room का क्या मतलब strong room एक journal term है जिसके अंदर में जैसे cambridge industry dictionary के दरा बोला गया strong room एक ऐसा room होगा जिसके strong walls है strong door है basically ऐसा room जहाँ पे आप कोई interference कोई manipulation नहीं कर सकते वहाँ पे काफी ज़्यादा protection होती है जैसे यहाँ पे CRPF के जवान लगे होंगे lock लगे होंगे room के अंदर camera लगे होंगे तो उस type की चीज़े होंगी जो कि उसकी अंदर जो valuable चीज रखी जाती है उसको safe करती है तो valuable चीज रखी गई EVM इसके अंदर में तो ऐसा ही बोला गया कि हमने election के बाद में जो हमारी VBPAT machine थी उनको हमने ऐसे room के अंदर रखा था जहां पर double lock होते हैं CRPF का जवान होते हैं एंड camera वगेरा होते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो आपको just remember करना strong room का मतलग क्या हुआ फिर आता है snake bite and venoming के बारे में तो snake bite के कारण काफी सारी लोगों की मौत हो जाती है WHO के दोरा recently global strategy launch की गई ताकि snake bite को रोखा जा सके global strategy ताकि snake bite को रोखा जा सके actual में कुछ हमारी बिमारिया जैसे अगर earth को divide करेंगे तो हमारे tropics के अंदर में कुछ बिमारिया जो यहां पे काफी heat होती है जंगल बगएरा काफी होते हैं यहां पे साफ बगएरा की काफी species मिलती है जहरीली species तो कुछ ऐसी बिमारियां जो की tropics के अंदर में मेंली हमें देखने को मिलती हैं चाहे यहां पे गरीबी के कारण देखने को मिलें जंगल के कारण देखने को मिलें जो की उपर वाले reason में थोड़ी कम देखने को मिलती हैं इस कारण से जो उपर वाली country जैसे US, Canada and हमारी European country उनके द्वरा research में उतना ज़ादा investment नहीं किया जाता उनके अंदर क्योंकि उनको उसकी उतनी ज़ादा problem नहीं होती वैसी condition में कुछ बिमारियां हमारी जो tropical में mainly मिलती हैं उनको neglect कर दिया जाता है उनको remove तो किया जा सकता है वो काफी बड़ी बिमारिया नहीं होंगी जैसे हमारे बास में malaria की बात करेंगे, diarrhea की बात करेंगे, snake bite की बात कर रहें अभी तो इन बिमारियों के लिए कोई खास आपको प्रबंद करने की आफशकता नहीं है लेकिन इनको neglect कर दिया जाता है विकास ये main countries जो developed country है उनको उतना effect नहीं करती उनहीं को बोलते है neglected tropical disease जिनको neglect किया गया है और snake bite environment एक उनमेंसे बिमारी है जिसमें snake आपको काटेगा और उसके बाद आपकी death होगी तो माना जा रहा है casualty होती है लगवग 1.8 से 2.7 million people हर साल के करीब में तो इतने सारे लोगों की हत्या होती है मौत होती है effect होते हैं इससे और उसमें से लगवग 4 lakh जो है वो permanently disabled हो जाते हैं और उपर से 81,000 से लेके 1,83,000 life इससे चली जाती है तो ऐसी कंडिशन में इतने सारे लोगों की मौत होती है और snake venom कोई बहुत बड़ी वात नहीं है कि आपको snake ने काट लिया की रिजन अफरीका, एशिया, लेटिन अमेरिका global strategy में बुलेगा 50% reduction करेंगे mortality में disability 2030 तक जो हिससे होती है snake biting में मतलब उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं होता आपको बस उसके लिए anti venom drugs बगारा prepare होनी चीए, hospital के अंदर में ये सारी सुविदाएं अवलब्ध होनी चीए, snake biting से बचा जा सकता, लेकिन इंको neglect किया जा रहा है ये इसमें main मता आ रहा है, तो WHO ने target रखा इसके लिए और बोलाग एसके अंदर में target को पूरा करने के लिए हम anti venom drugs बनाएंगे, दूसरा नई research करेंगे ताकि नया treatment आ सके हमारा snake bite से related next news आती है CFC 11 के बारे में, तो news को देखने से पहले हम देख लेते हैं, CFC के बारे में या Montreal protocol के बारे में तो Montreal protocol को sign किया गया था 1989 के अंदर में, उस time ozone layer जो की status sphere में होती है, जो की हमें radiation से बचाती है, UV radiation से बचाती है, काफी जगा depletion उसमें देखी गई थी, उसी कार्ण इस protocol को, protocol की बात होती है और इस protocol के अंदर बोला गया था कि हम cut करेंगे ऐसी substances जो की ozone को deplete करते हैं और पूरी earth से हम उनको remove करेंगे और इस protocol ने, माना जाता है कि सबसे successful protocol माना जा सकता है इसको environment के लिए हास से 1989 में ये force में आ था 197 party थी, और ये सारे बाद में success की बात करेंगे तो काफी successful भी हुआ इसने phase out किया, लगवाग 95% जो ऐसे substance जो की ozone को deplete कर सकते थे, उनको phase out किया उन्हें less than 30 year में तो world के अंदर में सबसे successful environment की लिहाज से सबसे ज़्यादा ratified हमारा protocol आता है जिसका नाम है Montreal Protocol इसके लाव आपको detail में इसके बारे में और ज्यादा study करने पड़ेगी next की गाली जो agreement आया उसके बारे में study करने पड़ेगी तो ये तो environment portion में आएगा लेकिन news की आ रही है इसके बारे में ozone depleting substance में कुछ chemicals हैं जिनको group करते हैं, CFC एक group होता है chlorofluorocarbon, उसके अंदर में group करते हैं उसी मैंसे एक grouping का हमारा product है CFC 11, recent research report के ने सारा है कि China continuously increase कर रहा है CFC 11 का use increase कर रहा है जो की violation है Montreal Protocol के खिलाब तो CFC जिसका full form है हमारे पास में trichlorofluoromethane CFC हमारा chlorofluoro अलग चीज है, लेकिन जो हमारा trichlorofluoromethane है यह इसी का सब पार्ट है, CFC का पार्ट है तो इसी को हम freon भी बोलेंगे, CFC 11, R11 भी बोलेंगे, और यह class of compound है जिनको chlorofluorocarbon बोलते हैं तो chlorofluorocarbon जो class of compound है उसी का सब class के अंदर आएगा यह और इसको widely use किया जाता है refrigerant में, ACs के अंदर use करते हैं foam making में, जैसा CFC को use करते हैं CFC के अंदर आ रहा है, तो इसी को same थरीके से use करेंगे इसको agree किया गया था कि Montreal Protocol के अंदर में कि इसको phase out कर दिया जाएगा लेकिन key finding report के अंदर मिली हालांकि चाइना के द्वरा इसको sign किया गया R&T buy किया गया लेकिन चाइना continuously increase कर रहा है इसका use, जो की violation है और second बोला गया कि 40 से लेके 60% total जो global emission ACFC का वो सिर्फ चाइना से horizon हो रहा है East China से, यहाँ पर आप map में देख सकते हो East China आ रहा है हमारा East China के अंदर 2008 से 2012 के अंदर देख सकते हो इसकी concentration और उसके बाद में 2014 से लेके 2017 था concentration increase हुई तो China violate कर रहा है इसको ऐसा बोला गया इनके तरह फिर next आता है हमारे पास में और Spherea giraldi और Spherea giraldi एक recent के अंदर में study publish की गई जिसके अंदर में बोला गया और Spherea giraldi तो fungus का नाम आपको थोड़ा याद रखना वैसे जर्नल में वैसे इतना complex scientific name के उपर UPSC focus नहीं करती लेकिन इसका scientific name ही अपे लेबल है इसका सिर्फ fossil मिला हमें जो present था तो अब क्या याद करना है आपको एक तो fungus क्या होती है उसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए तो अगर फंजाई की बात करेंगे तो यह एक group of organism है जिनको हम eukaryote बोलेंगे तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे दो तरीके के cell होते है एक होता है prokaryote दूसरा eukaryote prokaryote और eukaryote में basic difference यह है कि इनके nucleus के अंदर में यहाँ पे जो nucleus होता है उसके बाहर कोई membrane नी होती कोई membrane bonded nucleus नी होता कोई nucleus envelope नी होता उसमें लेकिन अगर हम eukaryote की बात करेंगे उनका nucleus जो होता है वो well तरीके से envelope के अंदर होता है अगर जैसे मालो eukaryote का nucleus cell के अंदर में ऐसे ही पड़ा होगा लेकिन इसका जो nucleus होगा वो cell के अंदर होगा उसके बाहर एक nuclear membrane होगी तो वो basic difference आता है जिससे इन दोनों cell को differentiate करते हैं अब human की बात करेंगे तो human कौन से cell में आता है eukaryote के अंदर human फंजाई जो है वो photosynthesis नहीं करती तो मतलब अपना खाना खुद नहीं बनाती इसलिए ये खाना शक करेंगी नीचे से and function की बात करेंगे ये decomposition में help करती है फंजाई और bacteria mainly decomposition में help करते हैं organic matter के जिनके अंदर carbon present है plant या animal उनकी decomposition में तो अब हमें मिली और स्फेरिया गिरैल्डी एक fossil मिला बहुत ही पुराना oldest known fossil और ये जो था लगग 900 million से लेकि 1 billion years पुराना हो सकता है और मिला ये हमें Arctic region के अंदर में Northwest Canada के पास में तो बस इतनी information आपको याद रखनी है फिर आता है last article women in business and management तो हमारी एक report आई United Nation की एक specialized organization है international labor organization इनके हवाले से एक report आती है report का नाम था women in business and management अब report के अंदर study किया गया various business and management के अंदर women को और report के अंदर क्या बोला गया कि company जिनके अंदर gender diversity है जिनके अंदर women की participation को increase किया गया especially top position के उपर वहाँ पे performance better देखने को मिली higher profit देखने को मिले और better economic growth वहाँ पे देखने को मिली तो report के अंदर क्या क्या बोला गया की finding क्या क्या है company ने काफी अच्छा perform किया उनके profit जो थे वो जहाँ पे women को अच्छा place दिया गया profit जादा हुए पांस से लेके 20% तक profit उनके increase हुए 57% company के दौरा बोला गया कि हमारे जब हमने women को की संख्या को increase किया तो जो new talent house को attract करने और retain करने में काफी help मिली हमें उसके बाद हमारी 54% companies जिनका survey किया गया उनके दौरा बोला गया women की participation के कान creativity increase हुई, innovation increase हुई openness increase हुई, और ये काफी अच्छा था इंडिया की भी अगर बात करेंगी, इंडिया और चाइना के बीच में अगर difference एक create करेंगे तो main आता है उसमें women की participation का इंडिया की women participation काफी poor है लगग 24% के करीब और काफी, मतलब, workforce के अंदर में इंडिया कंपेर कर सकता है, इंडिया double digit growth के अंदर जा सकता है 10 से उपर जा सकता है, अगर women की condition को improve किया जाए अब धीरे धीरे improve हुरी है, देखते हैं कितने improve हती है तो मिलते हैं next video के अंदर, thank you